विर्जी शर्माम जो जो मैं जो केनीडा के निश रूज आए हैं इस एंटरनेशन स्टूडेंट्स के उन पे डिस्क्स करने जा रहा हूं जैसा कि आप सबको पता होगा कि due to COVID, COVID के बाद उनने one year के लिए या more than one year के लिए फुल टाइम कर दिया था इंटने स्टूडेंट्स को working rights की, वो फुल टाइम जब आप उनकी academic sessions चला हुआ है, उस टेम फुल टाइम वाक कर सकते थे पर now 29th April को उनने decision लिया है कि from 1st of May, now student has changed that decision now, कि वो जो पास्ट उनका जो इससे पहले lockdown से पहले COVID के पहले जो था उनका working rights students के 20 hours per week वो ही रहेंगे, जैसा कि आप पहले ही पता था कि 20 hours per week का मतलब कहा है, आप डेली 4 hours in a day work कर सकते हैं, यह उनने इसलिए किया है कि students जो है, जिस purpose के लिए Canada आ रहे हैं, basic लिए study करने के लिए जा रहे हैं, तो उनका focus mainly study पे हो, और Mr. Miller ने जो उनका immigration minister है, उन्होंने ये भी कहा है, कि हमने जो GIC increase करा है 10,000 to 20,635, वो भी इसलिए किया है कि students को किसी work पे डिपेड़ना होने ताकि उनकी जो cost of living और प्रेशर रहता है, earning का वो भी खतम हो जाए, तो अब students first मई से जो भी part-time job करेंगे, वो 20 years पर week ही कर पाएंगे, अब दूसरी बात उनने ये भी बोला है कि fall जो intake है means September से students 24 hours पर week काम करेंगे, means अभी May से लेके September तक students 20 years पर week ही काम कर पाएंगे, but after September जो है, they will allow students to work 24 hours पर week, तो आप सब ये इंशोर करें कि जो भी students अभी September में भी किसने travel करना है, ये September में intake start होगा, या जो May में student गए हैं, वो 20 years वाले हैं, 20 years पर week हैं, और जो September onward जिसने भी वहाँ पर work करना है, तो 24 hours पर week रहेगा, अब वो full time वाला नहीं काम चलेगा, कि full time student काम करेगा वहाँ पर, एक चीज़ और उनने mention किया है, कि जो scheduled break होती है, like winter break और summer break होती है, उनकी like, आप ये बोले जिये कि, जब उनका exams खतम होने के बाद, 2-3 months का बहुत से students का रहता है, कि 2-3 months का break रहता है, तो उस time वो full time काम कर सकते हैं, means कोई limit नहीं है, वहाँ पर, कि आप 40 hours काम करना है, in a week, या 50 hours काम करना है, unlimited you can work, it's on your capacity, कोई limit नहीं उनने set की है, तो my dear friends, I think जो ये रूल था, I thought of sharing to all of you, की working rights को लेके, की working right 20 hours per week है, और September से 24 hours per week है, clear हो चुकी होगी आपको जो भी ये update था, with this guys, thank you very much, best of luck.